In this question we have to check whether 7 plus 3x is a factor of 3x cube plus 7x तो अब इसको हमें चेक करना है कि इसको फेक्टर या नहीं है तो हम इसे कैसे चेक कर सकते हैं तो दो मेथड़न हैं एक तो हम क्या करें इसमें 7 plus 3x को जिरो करके x की वैलियो पूट कर सकते हैं एक हम लॉंग मेथड़ से कर सकते हैं तो लॉंग मेथड़ से हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास अंदर कहा जाएगा यहाँ पर डिविडेशन के अंदर यहाँ जाएगा 3x cube ब्लस 7x अब हम इसे डिवाइड किसे करना है 7 plus 3x या फिर हम इसे 3x plus 7 भी लेख सकते हैं तो जाएगा 3x plus 7 तो अब 3x plus 7 भी लेख सकते हैं हम इसे डिवाइड करना है 3x cube प्लस 7x से तो यहाँ x square से multiply करेंगे ताकि उससे क्या जाएगा 3x क्या जाएगा 3x cube हो जाएगा तो x square से सबसे पहले हमने इसे multiply किया तो यहाँ जाएगा 3x cube यह तो ठीक है और 7 को जब x square से multiply करेंगे तो जाएगा प्लस 7x square अब हम इसे minus करना होगा तो minus करने भी कहाँ जाएगा यहाँ minus हो जाएगा तो 3x cube minus 3x cube क्या जाएगा 0 लेकिन यह प्लस का 7x से और नीचे minus का 7x square तो हम इसे कहले हम इसे minus 7x square plus 7x अब अब हम क्या करना है 3x plus 7 को ऐसे किससे multiply करें कि क्या हो जाए कि जीर हो जाए तो हम क्या करेंगे अब minus 7x square है तो हम इसे 3x को किससे multiply कर देंगे हम इसे multiply कर देंगे minus 7 by 3x से तो हमने minus 7 by 3x से multiply क्यों कि है क्योंकि जब हम इसे minus 7 by 3x से multiply करेंगे तो यहां तो हो जाएगा minus seven x square और यहां कहाँ जाएगा minus 49 by 3x तो यहां जाएगा minus 49 by 3x अब हम जब इसे minus करेंगे तो कहाँ है minus तो यहां पर plus हो जाएगा और यहां भी plus हो जाएगा तो यह दोने तो आपस में cut down हो गए और हम मारे पास बचेगा क्या, मारे पास बचेगा 49 by 3x minus 7x, तो इसकी value किता जाएगी, 49 by 3x minus 7, sorry 49 by 3x plus 7x हो जाएगा, तो अगर हम 3 LC हम नेल देंगे, तो इक हो जाएगा, 49 plus 21, which is equal to 70x by 3, तो यह value solve करने भी किता जाएगी, 70x by 3 के एकुल हो जाएगी, now, अब हम क्या करेंगे, यहां गया, equal to 70x by 3, तो हम वैसे हमने यहां पर ऐसा solve किया, यह हमने बताने के लिए कि लिए कि, तो अब हम इसे direct लिग देंगे, 70x by 3, so this is 70x by 3, now, अब 3x plus 7 को हम किसे multiply करेंगे, कि 70x by 3 मिल जाएगे, तो हम क्या करेंगे, आगे तो मैं पता है, 0 है, यहां से जाएगा, plus 70x by 3, तो इसे हम direct 70 by 3 से ही, क्या करते हैं, multiply करेंगे, तो plus 70 by 3 हो गया, तो उसे क्या जाएगा, यहां आजाएगा, अपान में 70x by 3, plus 70 into 7 is 490 by 3, now, यहां भी क्या करेंगा, माइनस को साइन जाएगा, और यहां भी माइनस को साइन जाएगा, तो अब जब यह क्या है, यह दोने तो कट जाएगे, 70x by 3 और 70x by 3, तो यह दोने तो आपस में माइनस हो जाएगे, और बुचे का कि हमारे पास only minus 490 by 3, तो जो हमारा reminder आया है, वो किसके equal आया, reminder आया, 490 by 3 के equal, तो अगर यह इसके वो divide कर रहा होता, properly, तो reminder क्या आता है, 0 होता, तो indirectly, हम से जो पूछा आता है, क्या है, check whether 7 plus 3x is a factor of 3x q plus 7x, तो answer क्या आएगा, no, because reminder, no, reminder is not equal to 0, so reminder equal होना चीए, किसके 0 के तभी factors होते हो, यहापर कहें reminder z equal नहीं है, 0 के, so this is not a factor,